Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय सेना इंडियन आर्मी की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये Notification है ये आपको देखने को मिल जाएगी। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे, वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा Jobrasta डॉट कॉम का, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं और आप डायरेक्टली भी Jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये फ्रेंड्स आपके Military Hospital Chennai और HQ Southern Command Recruitment 2022 है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो इसके फॉर्म है या Notification है ये फ्रेंड्स जारी होगी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर मीन्स रोजगार समाचार में, और जैसे ही रोजगार समाचार में ये आपका अपडेट आएगा वैसे ही फ्रेंड्स अपलोड कर दिया जाएगा Telegram चैनल पर। अगर आपने अभी तक हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है। तो यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड्स मिलिट्री हॉस्पिटल या HQ Southern Command Recruitment 2022 की Notification के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इसकी ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है, direct recruitment of civilian group C HQ Southern Command, जिसमें friends application form eligible Indian citizen से इनवाइट किए गए हैं, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आप फॉर्म को फिल कर कर सेंड कर सकते हैं ड्यूली सेल्फ अटेस्टेड आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ, जो कि फ्रेंड्स पहुंच जाना चाहिए Military Hospital Chennai within 45 days, 45 दिन में, जो कि फ्रेंड्स एडवर्टाइजमेंट जब इसका पब्लिश होगा एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर मीन्स रोजगार समाचार में। तो जैसा मैंने कहा एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जैसे ही ये अपडेट आएगा वैसे ही आपको फ्रेंड्स अपडेट कर दिया जाएगा। साथ में आप जो हमारा Telegram ग्रुप है उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बात करते हैं अब इसकी वैकेंसीज की डिटेल की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए दो वैकेंसीज निकाली गई हैं, एक पोस्ट है आपकी वॉशरमैन की, एक पोस्ट है आपके ट्रेड्समैन मेट की। वॉशरमैन की जो पोस्ट है इसमें आपकी टोटल 39 पोस्ट रहेंगी, उनतालीस वैकेंसीज रहेंगी, जिसमें जनरल की 19, एससी की 4, एसटी की 3, ओबीसी की 7 और ईडब्ल्यूएस की 6 है। इसमें फ्रेंड्स जो टोटल 39 पोस्ट है इसमें फ्रेंड्स एक्स सर्विसमैन कोटा 8 पोस्ट का रहेगा। पे मैट्रिक्स लेवल आपका लेवल 1 का रहने वाला है। ट्रेड्समैन मेट की बात करें तो फ्रेंड्स टोटल 26 पोस्ट हैं, जनरल के लिए आपकी 20 पोस्ट रहेंगी, एससी के लिए एक है, एसटी के लिए वैकेंसी नहीं है, पर एसटी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो जनरल से अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी की 4 वैकेंसीज हैं, ईडब्ल्यूएस की एक है और टोटल 26 पोस्ट में 3 पोस्ट एक्स सर्विसमैन कोटा में रिजर्व रहेंगी। यहाँ पर फ्रेंड जो एज क्राइटेरिया है दोनों ही पोस्ट के लिए मिनिमम एज है आपकी 18 साल, मैक्सिमम एज है 25 साल। और ये फ्रेंड्स सिर्फ जनरल कैंडिडेट के लिए आपको एज क्राइटेरिया दिया गया है, रिजर्व कैंडिडेट को छूट मिल जाती है। अब यहाँ पर वॉशरमैन के लिए अगर अप्लाई करते हैं तो 10वीं क्लास पास आउट होना आपका जरूरी है। साथ में फ्रेंड्स मिलिट्री या सिविलियन क्लोथ आपको यहाँ पर उसको वॉश करना आना चाहिए। ट्रेड्समैन मेट की बात करें तो 10वीं क्लास पास आउट होना आपका यहाँ पर जरूरी रहता है। तो मेनली 10वीं क्लास पास आउट अगर आप हैं आप इसमें आवेदन कर सकते हैं।
इसमें आपसे कहा गया है सेलेक्टेड कैंडिडेट जो है उनकी posting anywhere in any AMC unit under HQ Southern Command में आपकी यहाँ पर पोस्टिंग हो सकती है। तो आपकी जो पोस्टिंग होगी वो किसी भी एएमसी यूनिट में जो कि फ्रेंड्स HQ Southern Command में आता है उसमें आपकी हो सकती है। इसके बाद प्लेस एंड डेट आपको बाद में बताया जाएगा, जो भी सेपरेट आपको नोटिस आएगा उसके बारे में भी आपको अपडेट किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए कैंडिडेट को सिलेक्शन प्रोसीजर कंप्लीट करना होगा, उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो है ज्वाइनिंग होगी। इसमें फ्रेंड्स आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कुछ, जिसमें सबसे पहले है closing date of receive of application form 45 days रहेगी, जो कि डेट ऑफ पब्लिकेशन है, और मेनली आपका 26 फरवरी 2022 से आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो सकता है। इसके बाद यहाँ पर कहा गया है अगर आप पहले से वर्किंग हैं सेंट्रल, स्टेट या पीएसयू में तो आपको फ्रेंड्स एनओसी भी सेंड करनी होगी। इसके बाद यहाँ पर पेंशन स्कीम आपकी लागू रहती है। नीचे आपसे कहा गया है कि देखिए जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो आगे पीछे कम या ज़्यादा हो सकती है। पोस्ट जो है वो ऑल इंडिया सर्विस लाइबिलिटी के बेसिस पर है, एनीवेयर इन इंडिया आपकी पोस्टिंग की जा सकती है, जो कि आपको यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो आपको इंस्ट्रक्शन है जिसमें आपसे कहा गया है जो भी कैंडिडेट है उनको एंक्लोज करना है सेल्फ एड्रेस एनवलप, और ये एनवलप सेंड करना जरूरी होगा क्योंकि जो एडमिट कार्ड होगा वो आपको इसी सेल्फ एड्रेस एनवलप में सेंड किया जाएगा। साथ में आपको पोस्टल ऑर्डर बनवाना है, मतलब किसी भी पोस्ट ऑफिस में आप जाएंगे वहां पर आप सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर बनवा सकते हैं, जो कि friends regimental fund account M H Chennai के नाम से आप बनवाएंगे। साथ में दो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको साथ में एप्लीकेशन फॉर्म की सेंड करनी होगी, और फीस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रोविजन के अकॉर्डिंग छूट मिल जाती है। तो, तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी रिजर्व कैंडिडेट हैं उनको फ्रेंड्स यहाँ पर फीस से पे करने की जरूरत नहीं होगी। और जो पोस्टल ऑर्डर आप बनवाएंगे वो फ्रेंड्स जब इसका एडवर्टाइजमेंट पब्लिश होगा एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में उस दिन पर या उस दिन के बाद से ही अगर आपका बना है तो ही वो वैलिड माना जाएगा। नीचे आपसे कहा गया है copy of all education certificate, caste certificate, PPO certificate, discharge certificate, ये सब फ्रेंड्स आपको सेल्फ अटेस्टेड करके सेंड करने होंगे। तो आपका बर्थ सर्टिफिकेट, आपका domestic certificate, nationality certificate, Indian passport और पीआरसी सर्टिफिकेट आपको सेंड करना जरूरी होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है अगर ज़्यादा नंबर में यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ पर पहुँचते हैं तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में फ्रेंड्स यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग किया जाएगा कैंडिडेट को। इसके बाद यहाँ पर जो कैंडिडेट है उनको फ्रेंड्स जो आपका मेन एनवलप है उस पर आपको लिखना होगा application for the post of, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो कि एनवलप के टॉप पर आपको लिखना है, और साथ में आपकी कैटेगरी कैपिटल लेटर में आपको मेंशन करनी होगी। इसके बाद friends every applicant must apply separate for each post, अगर आप दोनों ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग अप्लाई करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है एप्लीकेशन जो है वो फिल्ड आप कर सकते हैं, इंग्लिश या हिंदी जैसे भी आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर फॉर्म को आप सेंड करेंगे रजिस्टर पोस्ट या फिर स्पीड पोस्ट के थ्रू। आप जैसे भी इन दोनों तरीकों में से कैसे भी सेंड करना चाहें, चाहे रजिस्टर पोस्ट करें या स्पीड पोस्ट करें, आप इसे सेंड कर सकते हैं और एप्लीकेशन फॉर्म पहुंच जाना चाहिए इस एड्रेस पर लास्ट डेट से पहले।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर बताया गया है रिजेक्शन, किस वजह से आपके फॉर्म रिजेक्ट हो सकते हैं, वो जानकारी आपको दी गई है। क्रूशियल डेट जो है आपके एज लिमिट की वो क्लोजिंग डेट ही रहेगी, तो एप्लीकेशन फॉर्म की जो क्लोजिंग डेट है वो 45 डेज है जब भी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में इसका अपडेट आता है। और अगर आप इन एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको सात दिन एक्स्ट्रा टाइम मिल जाता है आपके यहाँ पर फॉर्म को सेंड करने का। इसके बाद है सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहेगा, मतलब किस तरह से आपका यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है, इसकी जानकारी आपको दी गई है। तो सबसे पहले चार सेक्शन में डिवाइडेड होगा आपका पेपर। पेपर फर्स्ट जो है या सेक्शन फर्स्ट जो है वो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के। इसके बाद पेपर टू या सेक्शन टू जो है वो जनरल अवेयरनेस का होगा, 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। तीसरा सेक्शन है जनरल इंग्लिश का, 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का जो टॉपिक है इसके 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के रहेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड जो ओवरऑल आपका जो क्वेश्चंस है वो आपके 150 रहेंगे, 150 नंबर का पेपर होने वाला है। और आपको जो ड्यूरेशन मिलेगा एग्जाम का वो दो घंटे का मिलेगा, मतलब 120 मिनट का जो आपको पेपर ही सॉल्व करना होगा। रिटन टेस्ट में फ्रेंड जो पेपर में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में अवेलेबल होंगे। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका टॉपिक है इंग्लिश लैंग्वेज का वो इंग्लिश में रहेगा, बाकी सभी आपके हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आपको अवेलेबल हो जाएंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपसे कहा गया है there may be negative marking also, तो वहाँ पर एक नंबर की जो आपके क्वेश्चन है तो एक नंबर का आपका पेपर जो क्वेश्चन होगा एक नंबर की मार्किंग होगी, इसमें नेगेटिव मार्किंग आपकी हो सकती है। तो 0.25 मतलब वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग आप यहाँ पर मान के चलिए वो आपकी यहाँ पर होगी। इसके अलावा टेंथ स्टैंडर्ड के जो लेवल होता है उसके बेसिस पर आपका यहाँ पर स्टैंडर्ड रहेगा क्वेश्चन का। तो ये जो टॉपिक है वो आपको इस Notification में दी गई है। शॉर्ट नोटिस आपका जारी हो गया है और इसका जो अपडेट है वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जैसे ही अपडेट होगा जारी होगा उसके बारे में हम आपको अलग से इन्फॉर्म करेंगे। तो जैसा मैंने वीडियो को स्टार्टिंग में कहा, इस Notification को आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक SUBSCRIBE एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.